सब्सक्रिब कीजी रोजगार समाचार इंडिया चैनल को और घंटी को ज़रूर दबाए ताकि सबसे पहले आपको सरकरी परतियों रोजगार समाचा न्यूज और ताज आपडेट की चानकरी मिल सके आप सभी साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो के माध्धम से बताऊंगा कि जो इलेटर्ष ब्रेकिंग न्यूज आ रही है किसान करज माफिकी तो आप देखिए इस वीडियो के माध्धम से मध्धे परदेश सरकार का बड़ा एलान पांच मार तक सभी किसानों के 25 लाग किसान हैं उनका करज माफिकी वचन को जो पूरा किया जाएगा और उन्होंने ये भी कहा कि आगामी 5 मार्च 2019 तक राज्जे के 25 लाग किसानों का करज माफिक कर दिया जाएगा इसके साथ हम आपको बताना चाहेंगे कि विदान सभा में विशेश चर्चा के दोरान बोद्वार को मोखे मंत्री कमनात ने कहा कि किसानों की करज माफिके लिए सरकार पूरी तरह गंबीर है कांग्रेश ने पूरी समिक्ष्या के बादी अपने वचन पत्र में किसान करज माफिक का वचन दिया था आने वाले देखे राज्जे के जो 25 लाग किसान है उनका करज माफ कर दिया जाएगा 5 मार तक इसके साथ हम आपको बताना चाहेंगे कि कमनातनी वीदान सवा में चर्चा के दोरान ये भी कहा कि राज्जे की आर्थिक इस्तती अच्छी नहीं है लेकिन उसके बाद भी किसानों के करज माफ करने का पूरा धान दिया गया है इसके साथ हम आपको बताना चाहेंगे कि लेखा नुदान में किसान कर्ज मापी के लिए परियापत धनरासी का प्रावदान नहीं किये जाने के बाद बाजपा के सवाल पर कमना सरकार ने कहा कि पांच मार्च को हम ये बता देंगे कि किसानों का कर्ज माप किस परकार किया जाता है सरकार ने राज्ये के 55 लाग किसानों का जो 2 लाग रुपे तक का कर्ज माप करने का एलान हुआ है इसके तैथ सरकार ने किसानों से आवेदन भी कराए है तो मद्दे परदेश के कमनास सरका ने इस परस्ट कहा कि जिन किसानों ने के सिसी कार्ड के जरी लोन ले रखा है उनका आने वाली पांच मार्च दो हजार गुनिस तक दो लाक रोपे तक का कर्ज माफ करने पर विचार कर रही है और इस प्रेश गए दिया कि किसानों का कर्ज माफ कर दिया जाएगा दोस्तो इसी से सम्मादित आपके हित में कोई लेटेश नू जाएगी तो हम आपको नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से बता देंगे और सातियो आपसे बिंती है अगर आपको मेरे दोरा बताई गई जानकर या अच्छी लगे है तो वीडियो को लाइक कीजिए अगर आप चैनल पे नहीं हो तो लाल रंग की सब्सक्राइब और वेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए धन्यवास सातियो